जय मां भद्रकाली तंत्र साधना चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज हमारा अपने चैनल के माध्यम से जो वीडियो आप लोगों को दे रहा हूं, इसमें महत्वपूर्ण विषय है कि मंत्र सिद्ध क्यों नहीं हुई। बड़ा रोचक विषय है। यदि आप सवा लाख मंत्र का जाप कर दिए, पूरी कर लिए और फिर भी मंत्र सिद्ध न हुई, आप दोबारा किए सवा लाख फिर भी मंत्र सिद्ध न हुई, तो इसके पीछे कारण क्या है? ये बड़ी अच्छी जानकारी है और इसके बारे में मैं आप लोगों के साथ बड़े विस्तार में चर्चा करूंगा, तो इस वीडियो पर अंत तक जरूर बने रहना। और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। शाबर मंत्रों के संबंध में कुछ लोग यह कहते हैं कि उन्होंने शाबर मंत्र जप किया परंतु कोई लाभ नहीं हुआ। वास्तव में मंत्र सिद्ध न हो तो जप को दो बार या तीन बार करना चाहिए, फिर भी मंत्र सिद्ध न हो तो अब उसके लिए अन्य कारणों को खोजना जरूरी होता है कि आखिर हम तीन बार मंत्र को पूरा किए, तीन बार अपने संकल्प को पूरा किए, फिर मंत्र सिद्ध क्यों नहीं हुई। तो वीडियो पर अंत तक जरूर बने रहना। मंत्र सिद्ध न होने के बहुत से कारण हैं। ये कारण ग्रहों की दशा होती है। ज्योतिष विद्या के अनुसार ग्रहों की दशा को ज्ञात करें। शाबर मंत्र का जप किया जाए तो साधना में सिद्धि अवश्य मिलती है। जिन लोगों को मंत्र साधना में निष्फलता मिली है उनके लिए तो ज्योतिष विद्या का अवलंबन उपयोगी है। साथ ही जो लोग मंत्र साधना करने के लिए उत्सुक हैं वे भी ज्योतिष विद्या का अवलंबन लेकर यदि साधना प्रारंभ करें तो उन्हें विशेष सफलता प्राप्त होगी। अस्तु साधना काल में जन्म लग्न चक्र के अनुसार कौन ग्रह अनुकूल है और कौन ग्रह प्रतिकूल है, यह जानना बहुत ही महत्वपूर्ण है। साधना को यदि कर्म समझा जाए तो जन्म चक्र का दसम स्थान उसकी सफलता या असफलता का सूचक है। प्रायः ज्योतिषी नवम स्थान को मुख्य मानकर साधना की सिद्धि या असिद्धि या उसका बलाबल नियत करते हैं। साधना में चूंकि कर्म अभिप्रेत है, अतः जन्म चक्र या दसम स्थान का विचार उचित होगा। वैसे कुछ लोग पंचम स्थान को भी महत्व देते हैं। ज्योतिष के नियमानुसार साधक के जन्म चक्र के नवम स्थान में जिस ग्रह का प्रभाव होता है वैसी ही प्रकृति वह धारण करता है। इससे यह ज्ञात होता है कि साधक की प्रकृति सात्विक होगी या राजसिक या तामसिक।
जन्म चक्र में यदि गुरु बुध मंगल एक साथ होते हैं तो साधक सगुण उपासना में प्रवृत्त होता है। जन्म चक्र में गुरु के साथ यदि बुध हैं तो साधक सात्विक देवी देवता की उपासना में प्रवृत्त होता है। ऐसे ही यदि दशमेश नवम स्थान में होता है तो साधक सात्विक देवोपासक बनता है। जन्म चक्र के आधार पर सात्विक उपासना के मुख्य मुख्य योग कुछ इस प्रकार से होते हैं। दशमेश उच्च हो और साथ में बुध और शुक्र हो, लग्नेश दसम स्थान में हो, दशमेश नवम स्थान में हो और पाप दृष्टि से रहित हो। दशमेश का दसम स्थान या केंद्र में होना, दशमेश बुध हो तथा गुरु बलवान और चंद्र तृतीय हो, दशमेश व लग्न की युति हो, दशमेश व लग्नेश का स्वामी एक ही हो। दशमेश यदि शनि है तो साधक तामसी बुद्धि वाला होता है, उच्च साधक व तपस्वी बनता है। यदि शनि राहु के साथ हो तो रुचि तामसिक होगी और उपासना में अधिक समय लगेगा। सूर्य, शुक्र अथवा चंद्र यदि दशमेश हो तो जातक दूसरे की सहायता से ही उपासक बनता है। पंचम स्थान परमात्मा से प्रेम का सूचक होता है। पंचम और नवम स्थान यदि शुभ लक्षणों से युक्त होते हैं तो जातक अति सफल उपासक बनता है। पंचम स्थान में पुरुष ग्रहों का यदि प्रभाव रहता है तो जातक पुरुष देव देवताओं का उपासक बनता है। यदि स्त्री ग्रहों का विशेष प्रभाव होता है तो जातक स्त्री देवता या देवी की उपासना में ज्यादा रुचि रखता है। पंचम स्थान में सूर्य की स्थिति से यह ज्ञात होता है कि जातक शक्ति का कैसा उपासक बन सकता है। नवम स्थान में या नवम स्थान के ऊपर मंगल की दृष्टि होती है तो जातक भगवान शिव की उपासना करता है।
कुछ लोग मंगल को हनुमान जी का स्वरूप मानते हैं, अतः इसमें हनुमान जी की उपासना बताते हैं। ऐसे ही कुछ लोग का मत है कि गुरु ग्रह के बल से शिव जी की उपासना में सफलता मिलती है। नवम स्थान में शनि होने से कुछ लोग तामसिक उपासनाओं में रुचि बनाते हैं। नवम स्थान में शनि होने पर श्री हनुमान जी का सफल उपासक बना जा सकता है। तो इस प्रकार ज्योतिष शास्त्र में उपासना संबंधी अनेक योग हैं। शाबर मंत्र को सिद्ध करने में कौन-कौन से योग महत्वपूर्ण हैं, इससे संबंधी कुछ योग इस प्रकार हैं। नवम स्थान में शनि हो तो साधक शाबर मंत्र में अरुचि रखता है अथवा वह शाबर साधना सतत नहीं करेगा। यदि वह शाबर साधना करेगा तो अंत में उसको वैराग्य हो जाएगा। नवम स्थान में बुध होने से जातक को शाबर मंत्र की सिद्धि में कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है अथवा शाबर मंत्र की साधना में प्रतिकूलताएं आएंगी। पंचम स्थान के ऊपर यदि मंगल की दृष्टि हो तो जातक कुल देवता कुल देवी का उपासक होता है। पंचम स्थान के ऊपर गुरु की दृष्टि हो तो साधक शाबर साधना में विशेष सफलता प्राप्त करता है। पंचम स्थान पर सूर्य की दृष्टि हो तो साधक सूर्य या विष्णु की उपासना में सफल होता है। यदि राहु की दृष्टि हो तो वह भैरव का उपासक बनता है। इस प्रकार के साधक को यदि पथ निर्देशन नहीं मिलता तो वह निम्न स्तर के देवी देवताओं की उपासना करने लगता है। ज्योतिष विद्या का प्रसिद्ध ग्रंथ जैमिनी सूत्र है। इसके प्रणेता महर्षि जैमिनी हैं। इस ग्रंथ से उपासना संबंधी उत्तम मार्गदर्शन मिलता है। तो सबसे अधिक अंश वाले ग्रह को आत्मा कारक ग्रह माना जाता है। नवमांश में यदि आत्मा कारक शुक्र हो तो जातक लक्ष्मी की साधना करता है। ऐसे जातक को लक्ष्मी देवी के मंत्र की साधना से लाभ ही लाभ मिलता है। नवमांश में यदि आत्मा कारक मंगल होता है तो जातक भगवान कार्तिकेय की उपासना से लाभान्वित होता है। बुध व शनि से भगवान विष्णु और गुरु के बलाबल से भगवान सदाशिव की उपासना लाभदायक होती है।
राहु से तामसिक देवी देवताओं की उपासना सिद्ध होती है। शनि के उच्च कोटि के होने पर साधक को उच्च कोटि की सिद्धि सहज ही मिलती है। इसके विपरीत यदि शनि निम्न कोटि का होता है तो साधना की सिद्धि में विलंब होती है। जन्म चक्र में यदि द्वादश स्थान में राहु होता है तो साधक परमात्मा के साक्षात्कार हेतु उत्साहित रहता है। ऐसे बंधुओं को तंत्र मंत्र यंत्र की सिद्धि द्वारा भौतिक लाभ प्राप्ति से दूर रहना चाहिए, क्योंकि द्वादश स्थान मोक्ष प्राप्ति का सूचक माना जाता है। द्वादश स्थान में राहु के होने से वह साधना की सिद्धि में सहायक और लाभप्रद रहता है। दसम स्थान में यदि सूर्य हो तो साधक को भगवान राम की उपासना करनी चाहिए और दसम स्थान में यदि चंद्र हो तो कृष्ण की उपासना करनी चाहिए। दसम स्थान में यदि गुरु हो तो साधक को अंतः प्रेरणा प्रेरणा या अंतः स्फुरण से उपासना करनी चाहिए और सफलता भी मिलती है। तो दोस्तों, इसी के साथ मैं अपना वीडियो समाप्त कर रहा हूँ। हमारे वीडियो को एक लाइक, एक कमेंट जरूर करना और यदि चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी की बटन जरूर दबाना। धन्यवाद। जय माँ भद्रकाली।